हेलो डियर स्टूडेंट्स और पेरेंट्स, अगर आप क्लास ट्वेल्थ के बाद BSc, BA, BCom, BSc AG इन सब में एडमिशन लेना चाह रहे थे Central Universities में, तो इस बार एक बड़ा चेंज आया है जो दो तीन साल से माना जा रहा था कि आएगा आएगा, लेकिन इस बार आ गया। और जितनी भी Universities हैं Central University, अब एक एंट्रेंस एग्जामिनेशन के थ्रू ही एडमिशन लेंगे और वो एंट्रेंस एग्जामिनेशन का नाम होगा CUET Central University Entrance Test। ये 2022 से शुरू हो रहा है। पहले से कुछ Universities कंडक्ट करती भी थी, CUCET नाम से जाना जाता था, लेकिन इस बार इसको नया नाम दिया है। एनटीए कंडक्ट करेगा इसको और इसमें जितनी भी इंडिया की सारी Central University, BHU, AMU, JNU, सब इसके थ्रू ही एडमिशन लेंगे। ठीक है, एग्जाम का फॉर्मेट क्या होगा बच्चों? ये Computer Based Test होगा, ऑब्जेक्टिव टेस्ट होगा, ठीक है, और इसमें एमसीक्यू होंगे। चार सेक्शन होंगे इस एग्जाम में, जिसमें सेक्शन फर्स्ट ए होगा थर्टी लैंग्वेज, इसमें मैं आपको लैंग्वेज बताऊंगा कौन कौन सी। सेक्शन वन बी होगा नाइनटीन लैंग्वेज का। सेक्शन टू होगा जो आपके डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट होते हैं, जैसे आप बायो से करना चाहते हैं, केमिस्ट्री से, कॉमर्स से करना चाहते हो, इकोनॉमिक्स से, तो वो सब्जेक्ट का टेस्ट होगा। और सेक्शन थ्री होगा जनरल टेस्ट, ठीक है, इसमें मेंटल एबिलिटी, जनरल रीजनिंग, ये सब का टेस्ट होना है। इसके बाद अगर हम इन सबको एक एक करके समझने की कोशिश करें तो बच्चों देखो, जो मेन फीचर है पहले वो समझ लो कि जो चार सेक्शन है, ठीक है, सेक्शन ए में थ्री डिफरेंट लैंग्वेज है। लैंग्वेज को मैं भी बताऊंगा कौन कौन सी लैंग्वेज है, और उनमें से कोई एक लैंग्वेज आपको चुननी है, ठीक है। चालीस ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने पचास में से मिलेंगे आपको, ठीक है। अगर ये लैंग्वेज वाले सेक्शन में जा रहे हो तो पचास क्वेश्चन किसी एक लैंग्वेज के होंगे जिसमें से आपको चालीस अटेम्प्ट करने हैं। और उसमें क्या क्या क्वेश्चन होंगे, reading comprehension, passage, factual, narrative, ये सब वोकेबलरी, इन सब के ये 45 मिनट्स मिलेगी आपको एक सेक्शन के लिए, एक लैंग्वेज के लिए, ठीक है। सेक्शन बी में उन्नीस लैंग्वेज है और इनमें से आप एक, इसमें से मतलब ये जो तेरह लैंग्वेज इसमें है ना, इसके अलावा उन्नीस लैंग्वेज और है। तो सेक्शन बी में आपके पास चॉइस है, इसके साथ भी एक लैंग्वेज ले सकते हो, मतलब सेक्शन ए से भी और इससे भी ले सकते हो, ठीक है। और यहाँ चालीस ऑब्जेक्टिव ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन करने पचास में से आए, पचास में से बिल्कुल सेम वही फॉर्मेट, और ये भी फोर्टी फाइव मिनट। अब वो लैंग्वेज की बात बताऊं तो देखो यहाँ लैंग्वेज थर्टीन लैंग्वेज है, तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, मराठी, गुजराती, उड़ीसा, बंगाली, आसामीज, पंजाबी, इंग्लिश, हिंदी, उर्दू। और जो ये सेक्शन वन बी की लैंग्वेज है उसमें French, Spanish, German, Nepali, Persian, Italian, Arabic, Sindhi, Kashmiri, Konkani, Bodo, Dogri, Maithili, Manipuri, Santali, Tibetan, Japanese, Russia, Chinese, ठीक है। तो ये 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 बहुत कॉमन लैंग्वेज है और ये कुछ जगह पे चलती है स्पेसिफिक कॉलेज में ही, तो इसलिए ये अलग से एक दूसरी कैटेगरी बनाई। अब देखो बच्चों, यहाँ तीसरा जो सेक्शन है जिसको डोमेन सेक्शन टू बोल रहे हैं, क्योंकि लैंग्वेज के दो सेक्शन हो गए, वन ए वन बी।
ये सेक्शन टू है, ये है स्पेसिफिक आपके सब्जेक्ट का, इसमें मैक्सिमम छह सब्जेक्ट चूज कर सकते हैं, ठीक है। और हर सब्जेक्ट में 40 question to be attempt out of 50, ठीक है। इनपुट, अब देखो बच्चों ध्यान रखना, इसमें भी बिल्कुल ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन होगा। अब आप सोचो कि छह सब्जेक्ट हैं तो छह सब्जेक्ट को अगर 45 मिनट से मल्टीप्लाई करें तो बहुत बड़ा टाइम है। तो ये डिपेंड करेगा कि University क्या डिमांड कर रही है, लैंग्वेज में भी और इसमें भी। ये एक फॉर्मेट दिया गया है और इस फॉर्मेट के थ्रू बता दिया गया कि भाई इतने सब्जेक्ट के ऑप्शंस हैं आपके पास। University बताएगी कि मुझे तो कॉमर्स का एक अकाउंट का सब्जेक्ट चाहिए, पीसीएम में चाहिए कि भाई हमें मैथ्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स इन तीन सब्जेक्ट का टेस्ट लेना है, तो वो मैक्सिमम लिख दिया छह, मिनिमम कितने भी हो सकते हैं, मिनिमम एक भी हो सकता है, ठीक है। हो सकता है किसी में सेक्शन ए की जरूरत ही ना पड़े, कोई University कहती है कि मुझे सेक्शन टू ही चाहिए, कोई University कहती है कि हमें इन्हें ऊपर वाले से कोई मतलब नहीं, हमें सेक्शन थ्री ही चाहिए, ठीक है। बस ये बता दिया कि हर सेक्शन में 45 क्वेश्चन, 40 क्वेश्चन अटेम्प्ट करने 50 में से। अब देखो एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट होगा और सारा सिलेबस एनसीईआरटी का होगा क्लास ट्वेल्थ का, मैं भी बात भी करूंगा उसके बारे में। अच्छा, 45 मिनट्स मिलेंगी एक सब्जेक्ट के लिए, ठीक है, ईच डोमेन एक स्पेसिफिक सब्जेक्ट, इसका मतलब छह सब्जेक्ट तो होने से रहे, मैक्सिमम लिखा है इतने सब्जेक्ट होने नहीं है। अब section three general test, general test बच्चों ये भी University बताएगी कि आपको देना है नहीं देना। इसके अंदर क्या होगा, 60 क्वेश्चन करने हैं 75 में से, 75 में से। और देखो ये कितने सारे इसमें पार्ट हैं, ठीक है। Input text can be use for MCQ based question, general knowledge, current affair, general mental ability, numerical ability, reasoning, algebra, ये बेसिक टेंथ क्लास तक का जो मैथमेटिक्स होता है, है ना, इससे, और 60 मिनट का ये टेस्ट होगा। इसके बाद बच्चों अगर हम बात करें इसमें, हाँ अब ये जो स्पेसिफिक डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट है ये कौन से हैं, तो देखो बेटा डोमेन डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट 27 है जो सेक्शन टू के थे। ये सारे मेन सब्जेक्ट आपके bio, biological studies, biotechnology, business study, chemistry, computer science, informatic practice, economics, business economics, engineering graphics, और कुछ ऐसे भी सब्जेक्ट बोले गए हैं जैसे कि ऐसे, जैसे मान लो कोई University ऐसी है जिसमें बायो आप करना चाह रहे हो और बायो जैसा कोई सब्जेक्ट ही मैच नहीं कर रहा, तो वहां बायो केमिस्ट्री जैसा सब्जेक्ट चूज करना पड़ेगा आपको, ठीक है, उससे रिलेटेड। तो इस तरीके से आपको समझना है। अब देखिए ये था फॉर्मेट की बात करेंगे अभी। अब आपको देखो यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, candidate can choose a maximum of any three language from section one A one B. Maximum तीन लैंग्वेज चूज कर सकते हैं, ये भी डिपेंड करेगा आ, किस पे और Universities पे। और लेकिन उसमें लिखा है कि यहाँ एक बच्चों स्पेशल लिखा हुआ है ये point, one of the language choose need to be in lieu of domain specific subject, कि मतलब जो जैसे तीन लैंग्वेज है तो तीन लैंग्वेज में क्या करना होगा आपको, जो सेकंड सेक्शन है डोमेन स्पेसिफिक सब्जेक्ट उसकी जगह पे एक लैंग्वेज लेनी पड़ेगी। समझ आई बात? तो ये University डिसाइड करेगी वो क्या ऑप्शन दे रहा है। मैक्सिमम छह सब्जेक्ट ले सकते हो सेक्शन टू से, लेकिन वो भी आपको University बताएगी, जैसे जेएनयू कहती है कि भाई मुझे इतने सब्जेक्ट चाहिए, एएमयू कहती है कि मुझे इतने सब्जेक्ट चाहिए, तो वो University वाइज होगा। अच्छा, सबसे इंपॉर्टेंट बात यहाँ जो लिखी है कि University की आप रिक्वायरमेंट को चेक करनी है, तो अब वो बताता हूँ प्रोसेस क्या है।
इसका लेवल जो होगा क्लास ट्वेल्थ के लेवल के बराबर होगा, जो बोर्ड का पेपर देने जा रहे हैं बच्चे, ठीक है। और जो सब्जेक्ट होगा उसमें क्लास ट्वेल्थ का ही पार्ट आएगा एनसीईआरटी से, ठीक है। Official website ये है। अब मैं एक बार इस पे पूरे इस बात पे थोड़ा ध्यान डालता हूँ आपका। बच्चों देखो, सबसे पहले तो ये बात ध्यान रखना कि ये एक फॉर्मेट दे दिया गया कि छह सब्जेक्ट इस पार्ट में हो सकते हैं मैक्सिमम इतने। कोई University किसी पार्ट से ज़्यादा सब्जेक्ट लेगी, किसी से कम, तो आपको University पे बेस्ड होना पड़ेगा। तो उसके लिए आपको हर University की Official website पे जाना होगा। और दूसरा, यहाँ एक Official website है ये C U E T Samarth dot A C dot in. यहाँ एक दो, एक चार दो हजार बाईस से रजिस्ट्रेशन शुरू होंगे। तो इस Official website पे जाके आप चेक करेंगे, वहां आपको पता लगेगा कि किसी किस University की रिक्वायरमेंट क्या है, किस University की रिक्वायरमेंट क्या है। और जो आपकी जिसका फॉर्म आपको भरना है, जैसे आप दिल्ली में रह रहे हैं तो डी University आपको ज़्यादा पसंद है, तो डी यू की Official website पे भी जाओ, वहां भी चेक करो। अब देखो एक बार फिर बता देते हैं कि Computer Based Test होगा, टेस्ट पैटर्न ऑब्जेक्टिव होगा, एमसीक्यू, मीडियम थर्टीन लैंग्वेज में टेस्ट हो सकता है। ये लैंग्वेज लिखी हुई है तमिल, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम, मराठी, गुजराती, ओडिया, बंगाली, आसामी, पंजाबी, इंग्लिश, हिंदी एंड उर्दू। ये कौन सी लैंग्वेज है? ये है जिसमें अटेम्प्ट करना है पेपर। फॉर एग्जाम्पल फिजिक्स का पेपर है, अब फिजिक्स इंग्लिश में भी होता है, हिंदी में भी होता है, उर्दू में भी होता है, है ना, अलग अलग लैंग्वेज में। तो वो ये मोड ऑफ लैंग्वेज है, ये लैंग्वेज टेस्ट नहीं, मोड ऑफ लैंग्वेज है ये। अगर सिलेबस की बात करें तो सिलेबस की बात है कि सेक्शन ए, वन ए और वन बी लैंग्वेज टेस्ट होगा। तो आप लैंग्वेज तो कंप्लीट होती है बेटा, वो कहीं नाइन टेंथ और इलेवन ट्वेल्थ से मतलब नहीं है कि हिंदी है तो हिंदी पूरी लैंग्वेज की आपको इन्फॉर्मेशन होनी चाहिए। सेक्शन टू में एनसीईआरटी का जो भी आपके सब्जेक्ट हैं, जैसे physics, chemistry, maths, bio, economics, सबका ट्वेल्थ लेवल तक, केवल ट्वेल्थ लेवल की एनसीईआरटी। सेक्शन थ्री में जितना भी अर्थमेटिक, बेसिक मैथमेटिक्स होता है ग्रेड एट तक का, वो आपको आना चाहिए। लॉजिकल एंड एनालिटिकल रीजनिंग आनी चाहिए। और इसके रजिस्ट्रेशन बच्चों C U C E T Samarth dot A C dot in इस वेबसाइट पे मिल जाएंगे। और भी कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए तो कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। और दूसरा, अगर कोई भी आपको इन्फॉर्मेशन चाहिए तो उस पर्टिकुलर University की इन्फॉर्मेशन में जाके जरूर चेक करना, जैसे डी यू, बी एच यू, उनकी Official website पर जाके, ताकि आपको एग्जैक्ट इन्फॉर्मेशन मिले। ठीक है बच्चों, wish you all the best.